दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज हम इस वीडियो में कमल के विभिन्न भाषाओं में नाम यानी गुजराती, मराठी, हिंदी, संस्कृत आदि भाषा में कमल पौधे को क्या कहते हैं। दोस्तों कमल के गुण, रस यानी उसका स्वाद कैसा होता है, उसकी तासीर कैसी होती है, कड़वी होती है या चरपरी होती है, विभिन्न भागों के जो प्रयोज्य अंग क्या हैं, उनको कितनी मात्रा में सेवन करना चाहिए तथा उनके अधिक मात्रा में सेवन से क्या परेशानी होती है के बारे में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों वैसे तो कमल को भले ही सर्वाधिक लोग इसे इसके कमल नाम से ही जानते हैं, लेकिन संस्कृत में कमल को पदम, अरविंद, नलिनी, महोत्पल आदि कहकर पुकारा जाता है। वहीं हिंदी, मराठी, गुजराती में इसको कमल ही कहते हैं। अंग्रेजी में सीक्रेट Lotus के नाम से जाना जाता है। दोस्तों इसके गुण, स्वाद यानी तासीर की कि यह ठंडा होता है, गर्म होता है के बारे में बात करें तो कमल का रस यानी स्वाद कड़वा कसैला होता है, लेकिन जब इसको चखते हैं तो इसका स्वाद कसैला, मधुर, तिक्त, चरपरा महसूस होता है। वहीं कमल के गुणों की बात करें तो दोस्तों कमल के जो गुण होते हैं वो लघु मतलब आसानी से यानी सहजता के साथ पचने वाले होते हैं, स्निग्ध होते हैं, तरावट लाने वाले, चिकने, लसलसे होते हैं। इसकी तासीर की बात करें तो दोस्तों इसकी तासीर खूब ठंडी होती है, अतः गर्मी के सभी रोगों में यह खूब लाभ करता है। दोस्तों इसके प्रयोज्य अंग यानी पौधे के कौन-कौन से भाग औषधि के रूप में प्रयोग करते हैं तथा अधिक मात्रा में खाने से क्या परेशानी होती है के बारे में बात करें तो दोस्तों कमल के पौधे के सारे भागों का प्रयोग यानी पत्र, फल, फूल, जड़, तना सभी का प्रयोग औषधियों के रूप में किया जाता है। यही नहीं, इसके सहयोग से अनेक गुणकारी आयुर्वेदिक औषधियां भी बनाई जाती हैं। इसके सेवन की औषधीय मात्रा की बात करें तो कमल पुष्पों का अगर क्वाथ बनाकर प्रयोग करते हैं तो 10 से लेकर 15 ग्राम तक, वहीं अगर फूलों का चूर्ण प्रयोग करते हैं तो 3 से लेकर 5 ग्राम तक की मात्रा में कमल के पत्तों का अगर चूर्ण प्रयोग करते हैं तो दोस्तों 3 से 6 ग्राम तक की मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं। अगर पूरे पौधे का फांट यानी चाय बनाकर पीते हैं तो 100 से 150 एम एल तक की मात्रा में मिश्री मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों पुष्प रस में अगर दोगुना पानी मिलाकर यानी इसका पानक बनाकर प्रयोग किया जाता है तो दोस्तों 20 से लेकर 30 ग्राम तक की मात्रा में सेवन करने का विधान हमारे ऋषि महात्माओं ने, विद्वानों ने बताया है। वहीं दोस्तों अगर कमल की जड़ का रस प्रयोग करते हैं तो 10 से लेकर 15 एम एल तक की मात्रा में, और अगर कमल पुष्पों की जो केसर होती है उसके चूर्ण को प्रयोग करते हैं तो एक से लेकर दो ग्राम तक की मात्रा में अगर कमल के बीजों, जिनको कमल गट्ठा कहकर पुकारते हैं, अगर उसके चूर्ण का प्रयोग करते हैं तो दो से पाँच ग्राम तक की मात्रा में अगर दोस्तों कमल का कंद यानी तना का जो चूर्ण प्रयोग करते हैं तो दो से तीन ग्राम तक की मात्रा में तथा कमल के अगर शहद को 10 से 25 बूंद तक की मात्रा में रोगी की आयु, बल, प्रकृति, देश काल, वातावरण आदि का ध्यान रखते हुए प्रयोग करने का विधान हमारे ऋषि महात्माओं ने बताया है। तो दोस्तों, अगली वीडियो में हम कमल के बारे में और अधिक जानकारी लेकर हाजिर होते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।